नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kudrat organic farm में, जहां पे हम आपको जानकारी देते हैं vermicompost के business के बारे में और केंचों के रखरखाव के बारे में। तो दोस्तों, आज इसी विषय पे चलते हुए, इसी श्रृंखला में चलते हुए हम बात करेंगे कि गर्मियों के मौसम में हम अपने kenchue को कैसे हीट से बचा सकते हैं, गर्मी से बचा सकते हैं और वर्मी बेडों को कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं इस गर्मी में और अच्छी प्रोडक्शन ले सकते हैं। तो, तो इसी में विषय पे बात करते हुए दोस्तों, सबसे पहले बात आती है वाटरिंग की, पानी की, यानी कि तो पानी कैसा लगाना है। अगर मई जून का महीना चलता है तो दोस्तों टेम्परेचर तकरीबन 40 डिग्री के पास पहुंच जाता है। तो पानी जरूर दें दिन में कम से कम एक बार, नहीं तो इस सीजन में आपको कम से कम दो बार पानी देने की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि गर्मी से वाष्पीकरण हो जाता है, पानी सूख जल्दी जाता है, इससे हमारा गोबर है जो सख्त होना शुरू हो जाता है। तो उसका मॉइस्चर मेंटेन रखें दोस्तों, उसमें पानी की कमी आने मत दीजिए। लेकिन हमने ये भी नहीं करना कि उसको एक्सेस वाटर दे देना है जिससे हमारे केंचों को दिक्कत हो। दोस्तों, अगर आप ज़्यादा पानी देते हो तो गर्मी में वो पानी हीट ले लेता है और हमारा गोबर ज़्यादा गर्म हो जाता है, जिसमें होता क्या है कि आपके केंचों को नुकसान होता है दोस्तों। उसको सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, क्योंकि केंचुआ स्किन से सांस लेता है, अपनी चमड़ी से सांस लेता है। अगर आपके बेड में मॉइस्चर ज़्यादा हो गया, वाटरिंग ज़्यादा हो गई, तो वो दिक्कत ही पैदा करेगा दोस्तों और खाद की प्रोडक्शन को लेट कर देगा दोस्तों। तो वाटरिंग की अगर बात करें, इस गर्मी के मौसम में आप कम से कम एक बार पानी तो जरूर लगाएं, वरना सुबह शाम पानी लगाएं, क्योंकि बहुत जल्दी वाष्पीकरण होता है हीट की वजह से, गर्मी की वजह से। ठीक है दोस्तों। और पानी देने का समय अगर आप शाम को चुनते हैं तो वो ज़्यादा बेस्ट है दोस्तों, क्योंकि शाम को वाष्पीकरण कम होता है, हीट कम होती है, बेड भी गर्म नहीं होता। कई बार क्या होता है कि ओवर वाटरिंग से बेड में सूरज की गर्मी से हीट पैदा हो जाती है, जिससे नुकसान होता है kenchue को दोस्तों। तो या तो अर्ली मॉर्निंग पानी दें आप अपने बेडों को, या दें शाम को पाँच बजे के बाद। तो सबसे ज़्यादा बेस्ट जो हम कहते हैं वो है शाम को पानी देना, क्योंकि अगर शाम को पानी देगा तो वो सारी रात मॉइस्चर मेंटेन रखेगा और नेक्स्ट डे हाफ डे तक चल जाएगा। लेकिन अगर मॉर्निंग में आप सुबह सुबह ही पानी दे देते हो, अप्रोक्सीमेटली अगर टाइम माना जाए कि आठ से नौ बजे आप पानी दे देते हो, तो वो पानी बहुत जल्दी वाष्पीकरण हो जाएगा, हमारे बेडों तक नहीं पहुंचेगा, kenchue तक नहीं पहुंचेगा। तो वो क्या होगा, क्वालिटी में और केंचों की जो केंचुए की क्वांटिटी कम हो जाएगी उससे दोस्तों। kenchue मर जाते हैं, क्योंकि स्किन अगर सांस नहीं आएगी kenchue को, मॉइस्चर ज़्यादा हुआ तो वो बेकार हो जाएगा काम। तो पानी सिर्फ लिमिट का लगाएं, लेकिन लगाएं वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि शाम को ही लगाएं। अगर किसी वजह से आप शाम को ना लगाएं तो आप अर्ली मॉर्निंग लगाएं, छः से सात बजे के बीच में पानी लगाएं। सूरज के बाद यानी कि निकलने के बाद नौ बजे के बाद पानी देना थोड़ा अच्छी बात नहीं है दोस्तों, वो हमारे बेडों को और केंचों को नुकसान पहुंचाता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अपने बेडों को प्रॉपर ढक के रखें ताकि उसमें जो धूप की सीधी किरणें हैं वो उस पर ना पड़े और गोबर सूखे ना। तो उसको पुराली, बोरी या केले के पत्ते जिससे भी आप ढकते हो तो उसको प्रॉपर ढकें ताकि उसमें हीट नीचे ना जाए और गोबर हमारा ना सूखे। जहां पे दोस्तों गोबर सूख गया तो केंचुआ उस गोबर को खाएगा नहीं और आपकी खाद की क्वालिटी थोड़ी सी डाउन हो जाएगी। तो कोशिश करें कि अपना जो बेड है प्रिपेयर आपने किए हैं उसको प्रॉपर ढकें ताकि उसमें मॉइस्चर मेंटेन रहे। ठीक है दोस्तों। तो दूसरा ये है कि अगर आपने ओवर वाटरिंग कर दी तो दिक्कत हो जाती है दोस्तों। तो पानी लिमिट का ही लगाएं, आप ज़्यादा टाइम उसको पानी दोगे तो भी दिक्कत आ जाती है दोस्तों। और सुबह या शाम पानी दे वो ज़्यादा अच्छा है दोस्तों। ठीक है जी। अगर आप उस पर ग्रीन नेट या शेड के नीचे लगाया तो आपको कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। ठीक है जी। तो ऐसी जानकारी की से भरपूर वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe जरूर करें दोस्तों, क्योंकि हम बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए वीडियो बनाने के लिए और आपके तक, आप तक अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन, गाइडेंस और भरपूर मात्रा में सारी नॉलेज आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो subscribe जरूर करें, शेयर जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दे इजाज़त, धन्यवाद दोस्तों, शुक्रिया।